Hi everyone, welcome back to Shalini Classes. First of all, good evening to everyone. शुभ संध्या आप सभी को। कैसे हैं आप सब? होपफुली बहुत अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। चलिए आइए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। हमें पढ़ना है साइंस। साइंस की अभी तक एक भी क्लास नहीं हुई है। आज साइंस की पहली क्लास है और मैं सभी सब्जेक्ट की एक एक क्लास स्टार्ट करना चाहती हूँ कि आपको एक एक चीज़ें स्टार्ट हो जाएँ। जुलाई का ये महीना हमारा एंड हो ही रहा है, आज हमारी छब्बीस जुलाई है। इससे पहले आप लोग की मैंने आपके एक चैनल हमारा जो और है क्लासेस बाय शालिनी, वहाँ पर मैंने आपकी मैथ की क्लास शेड्यूल की थी। आप लोगों ने ज़रूर नहीं देखा है, ज़रूर देख लेंगे उस क्लास को। तो वहाँ पर कुछ चीज़ें आपको क्वेश्चंस वगैरह भी यहाँ पर मैं वहाँ पर करवाऊँगी, पहले यहाँ पढ़ाने के बाद, ठीक है। तो आज चलते हैं साइंस से स्टार्ट करते हैं। तो साइंस में और सोशल साइंस के कुछ चैप्टर्स जो हैं स्टार्टिंग के वो सिमिलर हैं। तो यहाँ साइंस देख लेते हैं, एस में भी एक बार रिवीजन कर लेंगे, हमारे लिए अच्छा ही होगा। तो चलते हैं, देखते हैं। आप जो है Shalini Classes, मैं हूँ शालिनी, सभी का यहाँ पर स्वागत है। आप सभी पूरा वीडियो फुल देखिए, फिर कोई प्रॉब्लम है आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिए। टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, आप सभी को सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन वहाँ पर मिलते हैं। आप लोगों को टेलीग्राम कमेंट बॉक्स में मिलता है, पिन करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप टेलीग्राम पर भी Shalini Classes के नाम से सर्च कर सकते हैं। और वहाँ पर आपको कोई डाउट है या कोई और चीज़ें हैं तो वहाँ पर भी आस्क करने के लिए, नोट्स परचेज करने के लिए, सब कुछ करने के लिए एक लिंक दिया गया है जहाँ पर आपका कॉन्टैक्ट शिव सर से होगा, ठीक है। तो आप उनसे बात करके अपनी कोई बात है तो वो मेरे तक पहुँचा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, आज ये साइंस पच्चीस नंबर का पेपर, अठारह क्वेश्चंस, बारह नंबर पासिंग, सारी डिटेल आपको एकदम सेम वैसे की वैसे हैं। सिलेबस काफ़ी अच्छा है और बड़ा भी है, तो सीक्वेंस में करके एक एक चीज़ों को आराम से हम देखते हुए चलेंगे। आप लोग की नोट्स तैयार हो चुकी है, ठीक है, आराम से। तो आप लोग जिसको जो भी जैसा आपका डिसीजन है बुक्स के लिए तो बुक आपको बेस्ट है उसका लिंक दिया गया है। अदरवाइज अगर आप चाहते हैं तो आप वहाँ पर कॉन्टैक्ट करें और पढ़ाई अपनी धीरे धीरे करके स्टार्ट कर दें ताकि आपके लिए काफ़ी अच्छा रहे। चलिए आज हमें जो चैप्टर पढ़ना है, स्टार्टिंग पहला वाला चैप्टर है ये। हम टॉपिक्स वाइज पूरी हर चीज़ को कवर कर चलेंगे जो आपकी सिलेबस में मेंशन होगा। तो आप में सोलर सिस्टम के बारे में सबसे पहले दिया गया, जो कि सोलर सिस्टम में हमने डेढ़ फर्स्ट सेमेस्टर में भी काफ़ी कुछ पढ़ा, लेकिन इसमें भी है तो इसमें भी हम रिवीजन फुल करेंगे। तो सौरमंडल क्या होता है, सौरमंडल से आप क्या समझते हैं, what do you mean by solar system, आपसे ये पूछा जाता है। तो सौरमंडल की अगर मैं एक छोटी सी परिभाषा आपसे पूछूं आप सभी से, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन ज़रूर करिएगा कि सोलर सिस्टम की या सौरमंडल आप किसे कहते हैं, क्या होता है, क्या लिखेंगे, एक लाइन की परिभाषा आप क्या लिख पाएंगे, तो ज़रूर लिखिएगा। तो सौरमंडल क्या होता है इसके बारे में जानना है, सोलर सिस्टम। तो आप देख सकते हैं, जिन्होंने नहीं देखा है वो ज़रूर देख लें। इस तरीके का कुछ यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, काफ़ी बढ़िया। ये हमारा सूर्य है, फिर बुध है, फिर शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, ठीक है, शनि है, नेपच्यून है, और पूरा मतलब ये सोलर सिस्टम यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको ये टीलम बनाने को भी मिलता है, बहुत सारे बच्चों का प्रैक्टिकल हो रहा है, किसी का होने वाला है, तो आप लोग ऐसा टीलम चार्ट पेपर पर बना सकते हैं, अच्छा भी रहेगा, क्वेश्चंस वगैरह भी आसान और इजी पूछे जाते हैं। जो आप टीलम बनाकर जाते हैं उनसे संबंधित ही प्रश्न आपसे अक्सर पूछे जाते हैं। तो सौरमंडल का ये जो एक वो मतलब आप सीक्वेंस आप देख रहे हैं, आप ये जो एक चार्ट पेपर में देख रहे हैं इमेज, ये आपके लिए काफ़ी अच्छा है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग जगह पर। आगे बढ़ते हैं, अब चलते हैं थोड़े थ्योरी के सेक्शन पे कि क्या-क्या चीज़ें हैं। सूर्य आठ ग्रह, इन ग्रहों के उपग्रह तथा कुछ खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह, पुच्छल तारा, उल्का पिंड आदि से मिलकर सौरमंडल का निर्माण करते हैं। इसे हम सौर परिवार भी कहते हैं, क्योंकि सौर जो सूरज है, जो सन है, वो सौर परिवार का मुखिया होता है। सौर परिवार का मुखिया सूर्य है। यह हमारे सौरमंडल के केंद्र में स्थित होता है। आप देखें एकदम केंद्र में था, एकदम सेंटर में था। सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल यानी कि खिंचाव के प्रभाव के कारण सौर परिवार के अन्य सभी सदस्य सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते रहते हैं। आप जानते हैं कि सूर्य एक तारा है, ठीक है। सूर्य सन जो है वो खुद में एक तारा है, क्योंकि उसमें खुद की प्रकाश और ऊर्जा है। तो आप ये देख सकते हैं कि उसके इर्द गिर्द सारे प्लैनेट सारे घूम रहे हैं, तो वो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण ये चीज़ें वहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। तो आपसे एक छोटी परिभाषा लिखने को आएगी और सौरमंडल में सौर परिवार में कौन-कौन है ये भी प्रश्न कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो हम अपने आंसर्स को इसी तरीके से बनाकर लिखते हैं। आगे बढ़िए, अब बात करते हैं सूर्य क्या होता है, सूर्य क्या है। तो आप देख सकते हैं सौरमंडल के केंद्र में स्थित, एकदम सेंटर, एकदम मेन, ठीक है, मेन हेड, सबसे सर्वोपरि। तो सौरमंडल के केंद्र में स्थित है, अधिक गर्म है, बहुत ज़्यादा हॉट है। टेम्परेचर छः हज़ार डिग्री डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा भी कभी-कभी देखने को मिलता है, अप्रॉक्स छः हज़ार लगभग है। तो बहुत ज़्यादा हीट है, बहुत ज़्यादा हीट है, ठीक है। गर्म गैसों से बना हुआ है। इसमें मुख्य रूप से जो गैस प्रेजेंस है, कभी-कभी हमें कंपोजिशन ऑफ सन पूछ लेता है, किससे मिलकर बना है, किन गैस से मिलकर बना है। तो वहाँ पर हम हाइड्रोजन और हीलियम का नाम रिकमेंडेड होता है कि दो गैस मेनली, और भी गैस है, सिर्फ यही दो नहीं, लेकिन मेनली जो जितना पार्टीशन इन दोनों का उतना किसी का नहीं है। तो कह सकते हैं कि सौरमंडल में केंद्र इसमें स्थित है सूर्य, यह अत्यधिक गर्म है, गैस का बना हुआ गोला है। इसमें मुख्य रूप से हाइड्रोजन और हीलियम गैस पाई जाती है। यह बहुत बड़ा है, बहुत विशाल है, बहुत व्यापक है। हमारी पृथ्वी लगभग ते, हमारी पृथ्वी जैसे लगभग तेरह लाख गोले इसमें समा जाती है। हमारी पृथ्वी है जहाँ पर हम रह सकते हैं। इस तरीके से न जाने कितने लगभग गोले जो होते हैं वो उसके अंदर समाहित हो सकते हैं। और यह समूचे पूरे सौरमंडल को ऊष्मा प्रकाश प्रदान करता है। मुखिया है, सेंटर है, तो सबकी देख रेख करेगा, जाहिर सी बात है। और ये कह सकते हैं कि सूर्य से, सूर्य हमारा सूर्य पृथ्वी से लगभग एक जो है पंद्रह करोड़ किलोमीटर की दूरी पर, ये अप्रॉक्स फोर्टीन पॉइंट नाइन करके लिखा रहता है, आपको अक्सर देख सकते हैं। और तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की चाल से सूर्य का प्रकाश आठ मिनट या आठ मिनट उन्नीस सेकेंड इनमें पृथ्वी तक पहुंचता है। तो कभी-कभी हमसे जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न बनते हैं, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं, वो उसमें ये चीज़ें पूछ लेते हैं, इसीलिए मैंने इनको हाईलाइट करके लिखा हुआ कि देखो और टेक्स्ट तो ब्लैक में थे, लेकिन ये जो जिससे बहुविकल्पी प्रश्न बनेगा, एक आपका ये भी बन सकता है, एक आपका ये भी बन सकता है, एक आपसे बहुत बेसिक सा पूछा जाता है कि सूर्य तारा है, चंद्रमा है, उपग्रह है, ग्रह है, क्षुद्र ग्रह है क्या, तो हम सभी जानते हैं कि सूर्य एक तारा है, ठीक है। तो बच्चे बहुत सारे गलत कन्फ्यूजन लेके बैठ रहे हैं तो जो गलत कर देते हैं। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये सन है, काफ़ी बढ़िया मैंने एक इमेज आपके लिए कलेक्ट की। आप देख सकते हैं ये सनराइज़ हो रहा है, बर्ड्स हैं, ट्रीज़ हैं, ठीक है, ऐसा बढ़िया कितना क्लियर इमेज मस्त लगता है, क्यों सही है ना। चलो आ जाओ, आगे आ जाओ। अब बात कर लेते हैं प्लानट की। ग्रह क्या है, ग्रह की परिभाषा आती है कि ग्रह क्या होता है, आप ग्रह से क्या समझते हैं, संक्षिप्त टिप्पणी करिए, छोटी छोटी बातें आपको पूछी जाती हैं और बेसिक बेसिक आपको एक नंबर दो नंबर में आएगा, आप जैसा ही प्रश्न है उसी के हिसाब से हम लिख लेते हैं। तो ग्रह क्या है, तो कह सकते हैं कि जो आकाशीय पिंड अपने तारों के चारों ओर निर्धारित जो कक्षा होती है उसमें चक्कर लगाते हैं, उन्हें हम ग्रह कहते हैं। वह आकाशीय पिंड जो अपने तारों के चारों ओर निर्धारित कक्षा में चक्कर लगाते हैं उन्हें हम ग्रह कहते हैं। इनमें ये कह सकते हैं कि स्वयं का कोई प्रकाश या ऊष्मा बिल्कुल भी नहीं होती, इनमें खुद की कोई लाइट नहीं होती, खुद की कोई हीट नहीं होती है, ये अपने तारे के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं। जैसे कह सकते हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, जो अर्थ है जहाँ पर हम रहते हैं जिस प्लानट में, वो सन के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो किसी आकाशीय पिंड के ग्रह होने के लिए उनका आकार इतना बड़ा होना चाहिए कि ग्रेविटेशनल फोर्स के प्रभाव से उनकी आकृति गोले या लगभग गोल हो और अन्य किसी ग्रह की कक्षा को नहीं काटते हों, ठीक है, पूरा उनका मतलब कवरअप ना हो। तो आप ये मतलब जैसे सोचो कि एक बच्चा कोई कमेंट बॉक्स में किया था कि मैम लिखने तक का बता दीजिए कि उस पैराग्राफ में से कितना हम लोग नोट डाउन करें या आंसर लिखें, तो आपको आपको ग्रह की छोटी सी परिभाषा आएगी, तो आप जो है ये उन्हें ग्रह से एक नंबर में पूछे तो आप इतनी बात बहुत है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा नहीं लिखते हैं, ऐसा नहीं कि खूब भर भर के लिखो तो नंबर मिलना जी नहीं, आप लिख सकते हैं। और ज़्यादा बड़ा अगर मान लीजिए दो नंबर में पूछ रहा है तो आप यहाँ तक लिख सकते हैं। इसी तरीके से आपको दो दो तीन तीन लाइन काट के लिखनी होगी, बहुत ज़्यादा आपको नहीं। और फिर उसके बाद एक दो ग्रह का आप उदाहरण दे दीजिए तो आपकी चीज़ें आसान हो जाएंगी और आप आसानी से लिख लेंगे। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। चलिए ये देख सकते हैं आप, सेट देख सकते हैं, ये इंग्लिश में नेमिंग है फिलहाल, तो थोड़ा इसको भी ध्यान रखती है, इसको अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। मे भी कभी कभी जैसे चित्र बनाने को साइंस में आता है आप जानते हैं, तो आ सकती हैं ऐसे चित्र, तो आपको बढ़िया रहेगा। और आ भी जाएंगे तो दो नंबर में मिल जाएगा और ये बनाना भी ईजी है। अब ये सन है, खुद तारा है, फिर मरकरी है, इनका जो सिक्वेंस है उनसे प्रश्न बनता है हमसे कई बार, तो वो जानना ज़रूरी है। मरकरी है, फिर वीनस है, फिर अर्थ है, फिर मार्स है, फिर देखिए ये एस्ट्रॉयड बेल्ट है, बेल्ट है, फिर जुपिटर है, फिर सैटर्न, ये शनि में ही रिंग होती, बाकी किसी भी ग्रह में आपको रिंग नहीं दिख रही है।
ये रेड दिख रहा है, ये ब्लू दिख रहा है, आप देख सकते हैं, ये आपका यूरेनस है, ये आपका नेपच्यून है। तो इस तरीके से आपका ये पूरा सेटअप है ग्रहों का, जिनके बारे में प्रश्न आपसे कई सारे पूछे जाते हैं। मैं एक एक ग्रह के बारे में डिटेल में आपको जो इनके जितनी भी चीज़ें हैं, महत्वपूर्ण बिंदु होगा वो सारा मैं बताऊंगी। लेकिन आज हमें जो बड़े बड़े सब टॉपिक्स हैं उनके बारे में सौरमंडल से संबंधित चीज़ों को जान लेना है। आगे बढ़िए, चलिए अर्थ के बारे में है तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरा, अगर हम दूरी की डिस्टेंस गिने कि कहाँ पर है तो दूरी के हिसाब से तीसरे स्थान पर होता है। आकार में अगर हम शेप के हिसाब से देखेंगे तो पांचवा। तो ये प्रश्न कभी-कभी पूछ सकता है कि दूरी के हिसाब से कौन सा क्रम है, तो इसमें ये तीसरा लिख के जो आएगा इसका वस्तुनिष्ठ बन सकता है, इसका ध्यान रखिएगा। और वो ये आकार के आधार पर पाँचवें स्थान पर है। जैसे रैंकिंग होती है ना कि हम जैसे होता है कि कोई अगर है तो एक छोटा बड़ा ऐसा ऐसा करके, तो उस तरीके से, ठीक है। हमारी पृथ्वी लगभग गोले आकार की है। हमारी पृथ्वी जो है वो लगभग गोलाकार की है। यह ध्रुवों पर थोड़ी सी चपटी है, पोल पर जब जाती है, आपने पोल के बारे में पढ़ा था फर्स्ट सेमेस्टर में, नॉर्थ पोल और साउथ पोल दो पोल होते हैं, तो वहाँ पर जब ऊपर की तरफ जाती है तो थोड़ी चपटी और मध्य में थोड़ी उभरी सी हो जाती है, उभरी हुई हो जाती है, इसलिए इसके आकार को कोई लोग भूआग भूभाग कहते हैं, जॉइड भी कोई बहुत सारे लोग अलग अलग चीज़ें कही, क्योंकि अलग अलग जो है साइंटिस्ट लोगों ने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं समझी उसके हिसाब से अलग अलग चीज़ें मेंशन कर दी हैं। तो कह सकते हैं कि अनुमान लगाया सकता है कि जीवन के लिए अनुकूलन परिस्थितियाँ संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं, इसलिए इसे हरित प्लैनेट कहा जाता है। कभी कभी प्रश्न आपको ये भी बहुत अच्छा बनता है कि ग्रीन प्लैनेट हम किसे कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर वेजिटेशन है, यहाँ पर लाइफ है, ठीक है, और क्लाइमेट है, पूरा बायोस्फीयर है, तो सारी चीज़ें इसमें हैं, प्लांट्स बहुत सारे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ग्रीन प्लैनेट के नाम से हमारी पृथ्वी को जाना जाता है। और पृथ्वी पर जल की अधिकता, पानी की भी अधिकता है, जिस वजह से झरना, नदी, तालाब है, जिस वजह से ये नीला ग्रह भी कहा जाता है। तो अपनी पृथ्वी के बारे में ये दो तीन पॉइंट्स ऐसे हैं जो काफ़ी अच्छे हैं, तो इनसे अगर हमें लिखने को प्रश्न बनता है तो हम अच्छे से वो भी करके नंबर ले सकते हैं, और हमें अगर वस्तुनिष्ठ बनता है तो वो भी हमको ले ही लेना चाहिए। आगे बढ़े, यहाँ तक सभी को क्लियर है। आप सभी अपनी टाइम की पंक्चुअलिटी को मेंटेन करिए, क्योंकि चीज़ें हैं ऐसे बहुत सारे बच्चे आप सीटेट नहीं दिए, आप सीटेट देंगे दिसंबर में, ठीक है, तो वो और अभी कुछ क्लियर नहीं है वैकेंसी का क्या सीन रहता है। अगर आएगी तो यूपी टेट फिर जो जो बच्चे हो सकता है दे पाएँ, जो भी चीज़ रहेगा पता चलेगा। लेकिन ये कि तैयार रहो ना, जिसको देना है वो तैयारी से पढ़ रहा है कि नहीं इतना इतना पढ़ के चलते हैं, फिर उस वक्त जो होगा उसके हिसाब से कर लेंगे, क्योंकि पता नहीं कि क्या करेंगे। इसलिए मैं कह रही हूँ कि जितना हो सके जब क्लासेस चल रही तो आप ज़रूर से अपनी पंक्चुअलिटी बनाइए। डेली शाम को पाँच बजे आपकी क्लास चलती है, तो एक क्लास आपको पाँच बजे डेली मिलती है और एक क्लास आपको और मैं आपको जो है नौ बजे तक शेड्यूल करने का कोशिश रहता है कि आपको एक क्लास मैं और दूँ, ताकि आप लोगों के कोर्स बड़े हैं, सेकेंड सेमेस्टर का कोर्स काफ़ी लेंदी है, लॉन्ग है, तो प्रॉपर तरीके से पढ़िए और मेहनत करिए अभी से। धीरे धीरे करेंगे तो आपका वो शेड्यूल बन जाएगा।
ये देख सकते हैं, ये है अर्थ, जहाँ पर हम रह रहे हैं किसी कोने में। आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही क्लियर इमेज को लिया है। बहुत इमेज तो अर्थ की फ़िलहाल बनाने को नहीं ही आई है इससे पहले और आप में भी नहीं आएगी, लेकिन आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है। तो इस चीज़ों को रिलेट करते हुए चलिए आगे बढ़िए। इसी के साथ अब बात कर लेते हैं उपग्रह की, कि उपग्रह क्या होते हैं। आपको एक छोटा सा प्रश्न बनता है, उपग्रह क्या होते हैं, आप उपग्रह से क्या समझते हैं, ऐसे कई सारे प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। तो सैटेलाइट की अगर हम बात आपसे करते हैं तो कुछ आकाशीय पिंड अपने ग्रह की प्रक्रिया पर परिक्रमा, सॉरी, बहुत सारे ऐसे आकाशीय पिंड यानी कि सेलेस्टियल बॉडीज़, तो कुछ आकाशीय पिंड अपने ग्रह की प्रक्रिया परिक्रमा करते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक है। अपने ग्रह की परिक्रमा करते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं और अपने ग्रह की परिक्रमा करने के कारण इन्हें उपग्रह कहा। वो अपने ग्रह की जो परिक्रमा करते हैं इसकी वजह से उनको उपग्रह कहा गया है। जैसे कि चंद्रमा पृथ्वी का एक परिक्रमा करते हैं तो ये इनके एक प्राकृतिक उपग्रह हैं। पृथ्वी का चंद्रमा जो है वो एक नेचुरल सैटेलाइट है, बाकी जितने भी सैटेलाइट हैं वो तो आर्टिफिशियल हैं। तो ये आपके उपग्रह से छोटी सी परिभाषा आपको ज़रूर आती है कि उपग्रह क्या होता है और ये पृथ्वी का उपग्रह कौन है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये सारे सैटेलाइट जो आर्टिफिशियल टाइप्स के होते हैं वो अलग अलग तरीके के होते हैं, ठीक है। क्लियर, सभी को क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। आज सारे जितने भी स्टूडेंट हैं, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं, आप सभी को कमेंट बॉक्स में एक कमेंट ज़रूर करना, हंड्रेड परसेंट है। डेली एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर करना, इतना टारगेट फिक्स करके चला करिए कि एक लाइक एक कमेंट, क्योंकि उससे क्या होता है कि वो प्रेजेंस आपकी दिखती है कि अटेंडेंस टाइप का जैसे होता है कि हाँ ये बच्चे आ रहे हैं, देख रहे हैं, वो क्राइटेरिया मुझे लास्ट में मैं जब सीन करती हूँ तो अच्छा भी लगता है कि हाँ आपके कमेंट्स रहते हैं तो काफ़ी बढ़िया रहता है, फिर उसी एनर्जी के साथ तो काम होता है, ठीक है। आइए बात करते हैं चंद्रमा क्या है, मून क्या है। तो हमारी पृथ्वी पर, हमारी पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई होता है, वन फोर्थ है, और ये हमारी पृथ्वी के बहुत निकट है, बहुत पास में है। पृथ्वी से इसकी दूरी लगभग तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है, जो कि कभी-कभी पूछा पूछा गया है शायद एक आध दो बार। और सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होती है। चंद्रमा को इस प्रकार से हम चांदनी लाइट भी कहते हैं। और पृथ्वी के सर्वाधिक निकट होने के कारण यह रात्रि में आकाश में सबसे बड़ा और चमकीला दिखाई देता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये हमारे प्लानट के एकदम नज़दीक में है। इसलिए आप रात में देखिए तो आपको अलग-अलग फेज में चंद्रमा की अलग-अलग कलाएँ होती हैं, छः सात कलाएँ होती हैं, तो वो है आप देखो ये इस तरीके से। तो कभी हमें जो कभी आधा चाँद दिखता है, कभी थोड़ा इस तरह इस तरह अलग देखा है कि ना, आप सभी ने ज़रूर देखा होगा, आप नोटिस करोगे तो पूर्णिमा के दिन पूरा, अमावस्या पूर्णिमा के दिन काफ़ी पूरा बड़ा चाँद रहता है। तो इस तरीके से ये चंद्रमा की कलाएँ हैं। तो कभी-कभी चंद्रमा की कलाओं से ही प्रश्न बनता है कि क्या-क्या चीज़ें हैं। तो आपको छोटे-छोटे प्रश्न बनेंगे, चंद्रमा क्या है, उपग्रह क्या है, ग्रह क्या है, तो आपको ज़रूर आंसर लिखने होंगे और नंबर गेन करने होंगे। क्लियर है? आगे बढ़िए, बात कर लेते हैं क्षुद्र ग्रह की। एस्ट्रॉइड क्या होते हैं? मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में असंख्य छोटे-छोटे पिंड पाए जाते हैं, उनको हम एस्ट्रॉइड कहते हैं। ये सूर्य की परिक्रमा करते हैं।
ये भी सूर्य की परिक्रमा करते हैं और इन्हें क्षुद्रग्रह कहते हैं। खगोलविदों ने के अनुसार क्षुद्रग्रह ग्रहों के टुकड़े हैं जो करोड़ों वर्ष से विस्फोट विस्फोट जब वगैरह हुआ तो वो बिखरे हुए दिखते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक इमेज मैंने इनकी भी ली हुई है, आप देख सकते हैं। आगे बढ़िए, चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। उल्कापिंड किसे कहते हैं और मेट्रॉइड क्या होता है? तो यहाँ पर कह सकते हैं कि सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे टुकड़े को हम उल्कापिंड कहते हैं। कभी-कभी पृथ्वी के इतने निकट आ जाते हैं कि वायुमंडल के साथ रगड़ खाते हुए जलने लगते हैं और जलकर पृथ्वी पर गिर जाते हैं, जिसको लोग जो है धमाकेदार प्रकाश होता है, हल्का सा दिखता है, बहुत ध्यान से आप देखो तो, और बच्चे अक्सर इसको टूटता हुआ तारा कहते हैं। कुछ इस तरीके से आपने देखा होगा, आप सभी ने टूटे हुए तारे को तो ज़रूर देखा होगा। तो इस तरीके से छोटी छोटी परिभाषाएं हैं। ये सारे इमेज तो नहीं आएंगे, मैंने सिर्फ इमेज आपके पढ़ाने के लिए ऐड की हुई है। चलिए बात कर लेते हैं इसी के साथ एक टॉपिक और है, वो है कॉमेट यानी कि पुच्छल तारा। पुच्छल तारा किसे कहते हैं या क्या होता है? तो पुच्छल तारे अथवा धूमकेतु कहिए, ठीक है। चट्टान के, बर्फ के, धूल के, गैस के बने हुए आकाशीय पिंड है, सेलेस्टियल बॉडीज होती है। अक्सर ये आकाशीय पिंड कक्षा में घूमते हुए सूर्य के पास में पाए जाते हैं। सूर्य के ताप पृथ्वी के कारण इसकी जो गैस, धूल और बर्फ और वाष्प में बदल जाती है और यही वाष्प जो है मुख्य रूप से पिंड में एक लंबी सी चमकीली पूंछ के रूप में निकलती है। और ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण इस तारे का तारे का सिर सूर्य की तरफ और पूंछ जो है वो हमेशा बाहर की ओर होती है, जिसकी वजह से चमकती हुई दिखाई देती है। ये देखिए कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। आपको ये छोटी छोटी परिभाषाएं हंड्रेड परसेंट लिखने को आएंगी और आती हैं, बहुत बार आती हैं, तो उनको ध्यान से ज़रूर देखिए। नहीं एक बार में समझ में आ रहा है, दो बार देखिए। बेसिक साइंस है, एक बार मैं अभी सोशल साइंस में और पढ़ाऊँगी, ठीक है। चलिए अब एक और टॉपिक है, वो है ब्रह्मांड यूनिवर्स। ये क्या होता है? आपने तारों भरे खुले आसमान को तो बहुत बार देखा है, एक से दूसरी तरफ फैला हुआ चौड़ी सफ़ेद पट्टी से जो एक चमकदार पाथ दिखता है, मार्ग दिखता है, या करोड़ों तारों का एक समूह होता है। जो तारे छोटे छोटे सफ़ेद सफ़ेद दिखते हैं, टिम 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 टिम, ये बहुत सारे तारे हैं। और इस पट्टी को हम क्या कहते हैं, आकाश गंगा कहते हैं, इसको हम गैलेक्सी कहते हैं। हमारी आकाश गंगा का नाम मंदाकिनी है, जो कि आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न में बनता है या तो आपको लघुत्तरीय में लिखने को आता है, नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा। जो भाग पृथ्वी से दिखाई देता है उसको हम मिल्की वे कहते हैं। जो भाग हम पृथ्वी से देख पाते हैं उसको हम मिल्की वे कहते हैं। और इसका आकार जो है वो सर्पिलाकार एक तस्तरी के जैसे, ठीक है, स्पाइरल डिस्क के जैसे है। इसमें लगभग एक अरब तारे, कितने हैं? लगभग अप्रॉक्स एक अरब तारे हैं। हमारा सौरमंडल इसी आकाशगंगा का एक भाग है और इस प्रकार की करोड़ों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। तो हमारा मंदाकिनी, मिल्की वे नाम, ये छोटी छोटी चीज़ें आपको कुछ देखिए ये इस तरीके से कितना खूबसूरत है ना। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी होंगी, बेसिक बेसिक चीज़ें आपसे बनेंगी। तो फ्रेंड्स आज की क्लास यहीं तक। हमने आज बहुत कुछ अच्छे छोटे छोटे टॉपिक्स को पढ़ा, नया तो कुछ भी नहीं लगा क्योंकि हमने इसको पहले पढ़ रखा है, लेकिन आपके सिलेबस में दिया गया है साइंस में भी और आपके सोशल साइंस में भी, तो मैं ज़रूर बताऊँगी। क्लास अगर पसंद आई तो जाते जाते सभी बच्चे लाइक करते हुए जाएंगे, कमेंट करते हुए जाएंगे। टाइम पर आइए। एक क्लास आपकी डेली पाँच बजे चलती तो उसको मैं टाइम चेंज करके चार पी एम पे करूँगी, ठीक है, ताकि आप चार पी एम पे सेम टाइम पे क्या हो वो एक टाइमिंग हो जाएगा। एक क्लास मैं आपकी और करूँगी, वो टाइमिंग मैं आपकी नौ बजे रात में रखूँगी, ठीक है। कितने बजे? नौ बजे रात में रखूँगी, ताकि आप लोग दोनों क्लास फिर रात में अच्छे से करके देख पाओ। टाइम बनाओ, पढ़ो, जितना हो सके शेयर करो, टाइम पर आइए, पढ़िए, एंजॉय करिए। कोई प्रॉब्लम होती है आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। Bye bye, take care, best of luck.